स्वागत है आपका haq ki awaz में, मैं हूं Shakeel Bagmare. क्या bangalore के paadrayanpur Me Kya Rahte Hain Vashi Janwar? क्या चाहते हैं ये लोग? क्यों इनके दिमाग में एक छोटी सी बात समझ में नहीं आती कि ये वायरस जानलेवा वायरस है? इससे आपकी ही जान नहीं बल्कि आपके परिवार, आपके आसपास रहने वाले, आपके दोस्त रिश्तेदार भी इस वायरस के जाल में आ सकते हैं और अपनी जान भी गंवा सकते हैं। उसके बावजूद प्रशासन और पुलिस हेल्थ टीम के साथ देने के बजाय ये लोग धांधल करने की जो घटिया कोशिश की, इन पर तो कानूनी कार्रवाई होना तो लाजमी है। आप वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से लोग आते हैं और पुलिस कैंप के टेबल्स को पलटते हैं, तोड़ते हैं, पंडाल को गिराया जाता है, बैरिकेड को तोड़ा जाता है। तो आपने देखा, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, paadrayanpur को रेड जोन करार दिया गया है और पूरे इलाके को सील डाउन किया गया है। यहाँ पर पहले प-, पहला पॉजिटिव केस आने पर 58 लोगों को क्वारंटाइन किया गया था। फिर एक और पॉजिटिव मामला सामने आने पर 15 लोगों को हज भवन में रखा गया और 33 लोगों को क्वारंटाइन के लिए आए हेल्थ टीम और पुलिस को सहयोग करने के बजाय इन्हीं पर भड़कते हुए तोड़फोड़ शुरू की, जबकि ये गैर जिम्मेदाराना हरकत है। आपकी, आपके परिवार की, आपके इलाके के लोगों की जान की सुरक्षा के चलते आपको क्वारंटाइन किया जाता है ताकि आप भी सुरक्षित रह सके। मगर कुछ वहशी जानवरों को ये बात समझ में नहीं आ रही है। इन लोगों की इस हरकत से एक धर्म को निशाना बनाया जाता है। इन जानवरों को ये समझने की ज़रूरत है कि जो सरकार आपको क्वारंटाइन कर रही है आपकी जान बचाने के लिए है। लॉकडाउन और सेल डाउन के चलते इन लोगों ने पहले तो घरों से बाहर आकर कानून तोड़ा है और उसके बाद धांधल की। इस हादसे के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उन 60 लोगों को हिरासत में लिया है। हम सबको समझना चाहिए कि ये एक लड़ाई है इस वायरस के साथ और हम सबको मिलकर इससे मुकाबला करना है, तभी हम ये लड़ाई जीत सकते हैं। तो देखते रहिए आपका अपना Bnewsnation, haq ki awaz.